Hello friends, welcome back to the channel. आज हम करेंगे कुछ Awards and Honours 2023 के, जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं आज के session. How many people have been awarded Padma Vibhushan for 2023? कितने लोगों को पद्म विभूषण 2023 से सम्मानित किया गया? तो इसका सही उत्तर होगा 6। इन 6 लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, जिनमें Mulayam Singh Yadav, Zakir Hussain, M S Krishna, S R Srinivas Vardhan, Balkrishna Doshi और दिलीप महालनाबिस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded the Pravasi Bharatiya Samman award 2023? Pravasi Bharatiya Samman पुरस्कार 2023 का किसे प्रदान किया गया? इसका सही उत्तर होगा राज सुब्रमण्यम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded the Pulitzer Prize 2023 for international reporting? अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए पुलित्जर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? इसका उत्तर है द न्यूयॉर्क टाइम्स। आपको बता दें, पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was honoured with the International Booker Prize 2023? अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? इसका करेक्ट आंसर है जॉर्जी गोस्पोडिनोव। ये एक बुल्गारियन राइटर हैं। इनकी नॉवेल टाइम शेल्टर को 2023 का बुकर प्राइज मिला। Recently, which country has honoured PM Narendra Modi with its highest award Companion of the Order of Logohu? हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी को किस देश ने अपने सर्वोच्च पुरस्कार Companion of the Order of Logohu से सम्मानित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है Papua New Guinea. Next question देखते हैं, Who has been awarded the United Nations Press Freedom Award? संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? इसका सही जवाब है all of the above. Nilofar Hamedi, Narges Mohammadi और एलाहे मोहम्मदी, ये तीनों ईरानी महिला पत्रकार हैं जिन्हें सच्चाई और जवाबदेही के प्रति प्रतिबद्धता के लिए पुरस्कार दिया गया। The Chief Minister of which state has been honoured with the 13th Bharat Ratna Doctor Ambedkar Award? 13th Bharat Ratna Doctor Ambedkar Award से किस राज्य के मुख्यमंत्री को सम्मानित किया गया? इसका करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री योगी आदित्यनाथ जी। उत्तर प्रदेश को भयमुक्त राज्य बनाने के प्रयासों के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को भारत रत्न अवार्ड दिया गया।
Who will be honoured with the Lokmanya Tilak Award 2023? Lokmanya Tilak पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? इसका सही उत्तर है श्री नरेंद्र मोदी। मोदी जी को देश की प्रगति में योगदान और नागरिकों के बीच देशभक्ति की भावना को बढ़ावा देने के प्रयासों के लिए यह पुरस्कार दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has been awarded the Laureus World Sportsman of the Year 2023? Laureus World Sportsman of the Year 2023 का पुरस्कार दिया गया लियोनेल मेसी को। ये पुरस्कार हर वर्ष जीत का सम्मान करने हेतु प्रदान किया जाता है। इसे खेलों का ऑस्कर कहा जाता है। Laureus World Team of the Year 2023 का अवार्ड अर्जेंटीना पुरुष फुटबॉल टीम को मिला। देखिए अगला क्वेश्चन है, Which country has honoured PM Narendra Modi with its second highest civilian award Grand Cross of the Order of Honour in August 2023? तो आपको बताना है पीएम नरेंद्र मोदी जी को किस देश ने अपने दूसरे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया है। इसका सही जवाब है ग्रीस। ग्रीस की प्रेसिडेंट है कतरीना साकिलारोपलू। इन्होंने अपने देश के दूसरे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार Grand Cross of the Order of Honour से पीएम नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया है। Who has been honoured with the German Peace Prize in 2023? 2023 में जर्मन शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है सलमान रुश्दी। सलमान रुश्दी ये एक फेमस ब्रिटिश अमेरिकन राइटर हैं। Who has won the Pritzker Architecture Prize 2023? Pritzker Architecture पुरस्कार 2023 किसने जीता? तो इसका आंसर है डेविड एलन चिपरफील्ड। आपको बता दें प्रिट्जर प्राइज ये वास्तुकला यानी आर्किटेक्चर फील्ड में ही दिया जाता है। Who has been honoured with the Marconi Prize 2023? Marconi पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर होगा हरि बालकृष्णन। ये प्राइज़ कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में मिलता है। जो लोग कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में अच्छा काम करते हैं उन लोगों को ये पुरस्कार दिया जाता है। Who has recently been honoured with the Lifetime Achievement Honour in the UK? हाल ही में यूके में लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है मनमोहन सिंह। मनमोहन सिंह हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं। इन्हें इकोनॉमिक और पॉलिटिकल लाइफ में कंट्रीब्यूशन के लिए ये अवार्ड दिया गया है।
Who was recently awarded the Bihar Ratna Samman for contributions to Maithili music? हाल ही में मैथिली संगीत में योगदान के लिए बिहार रत्न सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है सोनी चौधरी। ये एक पोएटेस भी हैं और मैथिली फोक सिंगर हैं और ये दरभंगा की हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who has been awarded Australia's highest civilian honour Order of Australia in 2023? 2023 में ऑस्ट्रेलिया में सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर होगा रतन टाटा। रतन टाटा ये चेयरमैन हैं टाटा सन्स के। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.